हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत करूंगा अपने चैनल पर और आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास नाइन्थ की मूवमेंट बुक से chapter number one The Lost Child by Mulk Raj Anand के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और सबसे अच्छी बात क्या है, इसी वीडियो में आपको शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन भी देने वाला हूं। तो आप अगर चाहें तो मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं, Taran अंडरस्कोर सर। और ये भी कहूँगा इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेंगे इसी चैप्टर की NCERT Explanation, साथ में इसी चैप्टर की मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की वीडियो भी अवेलेबल है जिसमें सिर्फ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, लेकिन यहाँ पर एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस भी लेकर आया हूँ आपके लिए, तो एक डिफरेंट वीडियो होने वाला है। सो देखते हैं फर्स्ट एक्सट्रैक्ट आपके लिए क्या बता रहा है कि as he came to where they had stopped. अब पहले आपको सबसे इस एक्सट्रैक्ट को समझना होगा कि ये कौन से चैप्टर में से लिया गया है, क्योंकि यहाँ तो चलो आपके सामने बिल्कुल क्लियर है कि The LOST CHILD में से है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, आपको पूरी लैंग्वेज को समझना होता है। तो जहाँ उसको बोला गया था कि तुम रुको, and he could not suppress the desire of his heart, और वो अपनी हार्ट की डिज़ायर नहीं रोक पाया, even though he well knew the old cold stare of refusal in their eyes. तो यानी ये किसकी बात कर रहे हैं, कौन अपनी हार्ट की विश को नहीं रोक पाया और किसके रिफ्यूज़ल का उसको पता था। तो ऑप्शन आपके सामने है, what is the desire of his heart, आपको उसकी हार्ट की डिज़ायर बतानी है। तो ऑप्शन आपके सामने है to sit everywhere, to wait for his friend, to buy a toy और टू ईट स्वीट्स। तो यहाँ उसके मन की जो एक विश थी वो कौन सी थी, because we are talking about the child जिसके मन की विश की बात की गई है, तो क्या उसकी विश थी? तो यहाँ पर उसके मन की विश थी टू बाय अ टॉय, वो एक खिलौना चाहता था। अब आपको इसीलिए चैप्टर की एक्सप्लेनेशन अच्छे से पता होनी चाहिए और सभी जो लाइंस का पता होना चाहिए कि क्योंकि नो डाउट इसमें बहुत सारी विशेज़ के बारे में बात की गई है, वो बर्फ़ी भी खाना चाहता है, वो राउंड अबाउट पे भी जाना चाहता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। बट यहाँ ऑन the basis होता है एक्सट्रैक्ट, यहाँ आंसर है टू बाय अ टॉय। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Why did the child lag behind his parents, अपने पेरेंट्स से बहुत पीछे किस लिए रह जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है, because he stopped at many places to look closely at his favourite things, और because he was walking slow, और because he was crying, because he started playing with the animals, या फिर उसने अपने आ, रो रहा था या एनिमल्स के साथ प्ले करना स्टार्ट कर दिया, या फिर स्लो वॉक कर रहा था, या फिर बहुत सारी चीज़ों को देख रहा था। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो of course it's very clear, because he was looking at each and everything, that's why he lag behind. तो यहाँ ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए। What does old cold stare of refusal mean? अब इस फ्रेज का आपको मतलब बताना है। तो यहाँ पर जो ये पेरेंट्स का रिएक्शन है, तो आप, आप बताइए कि उनका जो स्टेयर था या उनका देखना था बच्चों को, बच्चे को, तो कैसा था वो? Sad stare, an angry stare, a happy look, an irritated stare. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो ऑफकोर्स हम कहेंगे यहाँ जो राइट आंसर है वो है एंग्री स्टेयर। उनको पेरेंट्स को बार बार गुस्सा आ रहा था जब भी बच्चा बोलता था कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, लाइक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। Which word in the extract is the antonym? Antonym यहाँ पर एक वर्ड यूज होता है जिसका मतलब होता है अपोजिट, और अगर सिनोनिम होगा तो सिमिलर होता है। एनकरेज का अपोजिट वर्ड आपको बताना है, डिजायर, रिफ्यूजल, सप्रेस या फिर कोल्ड।
तो यहाँ पर एनकरेज का जो सबसे बेस्ट वर्ड जो मैच होता है वो है सप्रेस करना, दबाना। एनकरेज होता है बढ़ाना, लेकिन सप्रेस होता है दबाना। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट के लिए। The child watched them intently and then he made a bold request, I want to go on the roundabout, please father mother. अब यहाँ पर उसने एक रिक्वेस्ट की, बोल्ड रिक्वेस्ट हम कहेंगे कि वो राउंड अबाउट पे जाना चाहता है, प्लीज़ फादर मदर। तो यहाँ पर देखिए जो इसको रिक्वेस्ट को बोल्ड किस लिए बोला गया है, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर because he was shy, और सेकंड ऑप्शन है because he knew the answer, या थर्ड ऑप्शन है because he had never sat on the roundabout, और लास्ट ऑप्शन है because he was afraid, या फिर वो डरा हुआ था। बट हम कहेंगे यहाँ पर वो थोड़ा सा बोल्ड रिक्वेस्ट इसलिए बोली गई है because उसको इससे पहले भी जब बहुत सारी बार ऐसा हुआ तो उसको पता था कि उसके पेरेंट्स का आंसर क्या होने वाला है। That's why this has been called as a bold request. तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है, because he knew the answer, और उसको पता था उसके पेरेंट्स का आंसर क्या होगा। यस, आप भी जानते होंगे, हमेशा वो यही कहते थे कि नहीं। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। What is a bold request? अब बोल्ड रिक्वेस्ट बताइए यहाँ पर क्या है। तो अगर आपने एक्सट्रैक्ट को अच्छे से पढ़ा है तो I think the answer is very clear. तो यहाँ पर जो right answer of course option A ही है, वो कहता है कि मुझे राउंड अबाउट पे जाना है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। How did his parents react to the request? उसके पेरेंट्स का रिएक्शन क्या था इस रिक्वेस्ट पे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या होगा? दे एग्रीड, क्या वो मान गए? दे रिफ्यूज्ड, क्या उन्होंने मना किया? His parents did not show any reaction as they were not there, और they were angry at him. तो यहाँ जो सबसे एग्जैक्ट आंसर है वो क्या है? यस ऑफ कोर्स यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन सी, क्योंकि उसके पेरेंट्स उस टाइम वहाँ पर थे ही नहीं तो उन्होंने देखा ही नहीं, क्योंकि ये वो पॉइंट था जहाँ पर उसके पेरेंट्स उससे अलग हो जाते हैं, बिछड़ जाते हैं। अ, ये तो थे कुछ MCQs जो मैंने आपको एक्सट्रैक्ट पेज दिए। अब आपको देने वाला हूँ टू मार्क क्वेश्चंस, तो तैयार हो जाइए। फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है यहाँ पर, did the boy wait for the answer after pleading for sweets और वाई? जब उसने स्वीट्स के लिए रिक्वेस्ट की, क्या उसने अपने पेरेंट्स के आंसर की वेट की? तो यहाँ ऑफ कोर्स हम कहेंगे नहीं, और उसका रीज़न भी है, वो आप जानते हैं, because उसके पेरेंट्स जो है हमेशा यही कहते थे कि वो लालची था and would refuse to buy the sweets for him, और उसको जो है मना कर देते थे स्वीट खरीदने के लिए, बस ये कह के उसको मना कर देते थे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इन क्वेश्चंस की फोटोग्राफ चाहिए, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और सभी सैम्पल पेपर से लिए गए हैं, अलग-अलग जो सैम्पल पेपर्स होते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर टू है, why did the child always lag behind the parents? तो इसका आंसर बहुत सिंपल है, ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी आया हुआ है MCQs में कि वो हमेशा पीछे क्यों रह जाता है। तो उसका रीज़न एक ही था, क्योंकि वो कुछ अट्रैक्शंस थी जिनकी तरफ वो खींचा चला जाता था, ब्यूटीज़ ऑफ नेचर कह सकते हो, या फिर the things he saw on his way, या कुछ ऐसी चीज़ें जो भी वो रास्ते में देखता था उनकी तरफ वो खींचा चला जाता था, तो इसलिए वो पीछे रह जाता था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पर, The child lost interest in the things he wanted earlier, why? यानी बच्चे ने अपनी चीज़ों में इंटरेस्ट खो दिया, ऐसा क्यों? The child lost interest in the things he wanted earlier when he realizes, उसका रीज़न क्या है कि जब उसने रियलाइज़ किया that he is lost, कि वो गुम हो चुका है। Earlier he wanted many things dearly, बहुत सारी चीज़ों को वो चाहता था, but after he got separated from his parents, तो उसको सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए थी, वो थी उसके पेरेंट्स, ना कि ये सब चीज़ें। तो that's why he lost interest in all such things. तो ये थे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको पता होनी चाहिए और चैप्टर में से लिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, why did the lost child go towards the temple? वो टेम्पल की तरफ किस लिए जाता है? तो इसका आंसर बहुत सिंपल है कि the child went towards the temple as he saw a huge gathering there, और उसको क्या लगा कि शायद इतनी बड़ी भीड़ है वहाँ पर, शायद उसके पेरेंट्स भी हो सकते हैं। So he ran towards the entrance of the temple, और वो टेम्पल की तरफ दौड़ता है, एंट्रेंस है जहाँ पर, लेकिन स्ट्रगल किया to push his way through, but he was knocked down, और चाहे उसने अपना रास्ता बनाने की कोशिश भी की लेकिन वो नीचे गिरा दिया जाता है उसको। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, जो कि आपके लिए अ, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पर ये क्वेश्चन स्टोरी में बड़ी छोटी सी पॉइंट पे दिया गया है कि how did the mother distract the child's mind from the toy seller, कि वो मदर उस बच्चे की अटेंशन कैसे डाइवर्ट करती है टॉय सेलर से। तो the child's mother distracted his mind from the toy seller by pointing towards a flowering mustard field. एक तो जो फूल वाले जो खेत हैं, मस्टर्ड होती है, मस्टर्ड होती है, सरसों के जो खेत होते हैं उनको दिखाती है, which was pale like melting gold, और उनको कंपेयर किया गया है मेल्टिंग गोल्ड से, जैसे पिघला हुआ सोना होता है। So as it swept across a large area of flat land, और दूर दूर तक जहाँ तक नज़र जाती है तो वही सरसों के फूल नज़र आते हैं, तो इसलिए मदर उसकी अटेंशन उसको डाइवर्ट करने में सक्सेसफुल हो जाती है। अ, अब चलते हैं थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस जो इस बार आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ऐड किए गए हैं, और इसकी जो वर्ड लिमिट है वो फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड हो सकती है। So how did the father and mother react at the child's request for a toy? अब वो टॉय की रिक्वेस्ट पे उनका क्या रिएक्शन था? तो यहाँ पर the father and the mother reacted differently when the child asked for a toy. The father stared at the child in a familiar tyrant's way, यानी जैसे वो गुस्से से देखते हैं वैसे देखा फादर ने। So when he asked for a toy, on the other hand अगर देखें his mother looked at him tenderly, उसकी मदर ने बड़े पोलाइटली उसकी तरफ देखा, and diverted his attention from toys, और उसकी अटेंशन को डाइवर्ट किया टॉय से कि नहीं तुम इसके बारे में मत सोचो। और आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में उसका आंसर मिल गया कि उसकी अटेंशन कैसे डाइवर्ट की, और उसको मस्टर्ड के जो फ्लावर वाले खेत हैं वो दिखाए कि देखो कितने अच्छे लग रहे हैं लाइक, तो बच्चे की अटेंशन डाइवर्ट हो जाती है।
Question number two है what happened when the lost child reach the temple door. अब आपको यहाँ ये बताना है कि बच्चा जब टेंपल डोर पे जाता है तो उसका रिएक्शन क्या होता है या उसके साथ क्या हुआ। तो when the lost child reach the temple door, men jostled with each other. Jostled क्या होता है? एक दूसरे को धक्का मार रहे थे, पुश कर रहे थे। The poor child struggled to thrust his way out but was knocked down. लेकिन वो बच्चा जो है वो अपना रास्ता बनाने की कोशिश करता है लेकिन वो गिर जाता है। He shouted at his highest pitch to avoid being trampled by the other people. और वो जानबूझ के बड़ी ऊंची आवाज़ में चिल्लाता है ताकि वो दूसरे लोगों के द्वारा कुचला ना जाए, उनके पैरों के नीचे ना आ जाए। ट्रैम्पल्ड वर्ड यहाँ पे यूज़ किया गया है। So now we just move to the next question. और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए लॉन्ग क्वेश्चन, ये आपको फाइव मार्क्स में भी मिल सकता है, सिक्स मार्क में भी आ सकता है, क्योंकि देखो सीबीएसई का जो मार्किंग स्कीम है वो चेंज होती रहती है, लेकिन जो इस क्वेश्चन की वर्ड लिमिट है वो सेम रहेगी आपके लिए 100 टू 120 वर्ड्स। तो सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। What do you learn about the man who saw a child crying and decided to help him, describe in 120 words. अब उस आदमी के बारे में आपको बताना है जिसने उस बच्चे को देखा और उसकी हेल्प करने की कोशिश की। तो from the man who saw the child crying and decided to help him, we learn the basic feeling. हम basic feeling of compassion for another human being समझते हैं। देखिए हर कोई, अ, हर किसी की हेल्प करने के लिए आगे भी नहीं आता। As the lost child was crying for his father and mother and no one came forward to help him. और देखिए जब बच्चा रो रहा है अपने फादर के लिए, मदर के लिए, लेकिन कोई उसकी हेल्प के लिए नहीं आता। The man who lifted him up in his arms felt compassion for the child. वो बच्चे के लिए कंपैशन फील करते हैं। And this is what is lacking in people of today's society. और आज के लोगों में, जो आज की सोसाइटी के लोगों में ये चाहे बात जो है बहुत मिसिंग है। The man who try to help the child can, can be seen as a, तो उसको हम एक, एक सेवियर के तौर पे मान सकते हैं जो किसी की हेल्प करते हैं, सुरक्षा करते हैं। So he shows compassion and kindness. तो वो कंपैशन भी शो करता है, काइंडनेस भी शो करता है towards a child whom he even doesn't know, जिसे वो जानता भी नहीं है। So the man helps him, man उसकी हेल्प करता है, tries to uplift his mood, उसका मूड भी अच्छा करने की कोशिश करता है, and soothes him various means, like offering him, अब उसके ना अलग-अलग तरीके से उसको काम करने की कोशिश करता है। लाइक उसे कहता है कि अगर तुम्हें हॉर्स राइडिंग करनी है तुम वो कर लो, यानी in the round about, round about होता है जैसे गोले में, गोलाई में चक्कर काटना। और asking him to listen to the music of the snake charmer, या वो कहता है कि तुम स्नेक चार्मर का म्यूजिक सुनो, या फिर ऑफरिंग हिम ए बलून, उसको बलून के लिए ऑफर करता है, या फिर फ्लावर्स की गार्लैंड एक माला के लिए या स्वीट्स के लिए। So this man had no selfish motive, इसका कोई सेल्फिश मोटिव नहीं है उसके एक्शन में। सो ही जस्ट वांटेड To comfort the child till his parents found him. तो हम अब ये एक, अ, सोच सकते हैं that such feelings in ourselves, हमें ये सब की सब फीलिंग हमारे मन में भी होनी चाहिए, इनकलकेट क्या होता है, डेवलप होनी चाहिए हमारे अंदर। Otherwise the noble purpose of humanity gets defeated, और फिर नहीं तो ह्यूमैनिटी का जो एक नोबल पर्पज़ है, एक अच्छा काम है, वो डिफीट हो जाए, उसकी सक्सेसफुल वो नहीं हो पाएगा अगर हम किसी की हेल्प नहीं करते। तो हमारे अंदर ये अच्छी चीज़ें होनी, अच्छी आदत होनी चाहिए। So one needs to be kind, compassionate और cooperative and considerate. The man in the lesson, The Lost Child, seem to possess all these traits to be declared as a real human being. So, uh, इस इंसान के अंदर जो खूबियाँ हैं उसके बेसिस पे हम उसको क्या कह सकते हैं कि वो वाकई एक रियल ह्यूमन बीइंग है जिसने एक बच्चे की हेल्प की है स्टोरी के अंदर। सो, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, और किसी तरह की रिक्वायरमेंट है तो वो भी आप मुझे बताइएगा, मैं आपकी हर पॉसिबल हेल्प करूँगा। और आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा। Thank you very much and have very nice day.